उबमंडल सलूनी के 12 पंचायतों के परधानों ने SDM सलूनी किरन भढ़ाना से बैठा करके प्रिस्ताब रखा कि सलूनी के कुछ ख्षेत्रों में स्फेद मक्का की अच्छी पैदावार होती हैं। और किहार, वांदलोर्ड, हिमगीरी के कुछ ख्षेत्रों में इसकी अच्छी पैदावार होती हैं। यह पूरी तरह जैविक तरीके से त्यार होती हैं। इसमें किसी भी रसाइन खात का इस्तेमाल नहीं होता है। इसलिए अगर इसे GI टैग मिलता है तो इससे यहां के किसान के साथ कुछ किसानों ने भी इस बैठक में भाग लिया। SDM किरन भड़ाना ने सब की मांग को जयज करार देते हुए कहा कि हम इसे सवंदित विभाग को भेजेंगे जिससे GI टैग मिले और किसानों को इसके सही दाम मिल सके। सफेद मक्का संगठन में भांदल पंचायत क के पूरब परधान याकुब मागरा को संगठन का परधान सूरी पंचायत के परधान कृष्ण नलाल को सरचिब और पिछला डियूर के परधान भीलो राम को कोशा ध्यकस और किलोर की परधान मंजुवाला भांदल के परधान बिट्टू सनुह की परधान भोटी देवी स इस अपसर पर क्रिशी विभाग के अधिकारियों समेथ किसाना और पंचायत प्रतिनीधियों के साथ समा से भी उत्तम सूरेवनसी भी उपस्तित रहे। मक्का संगर्ठन के बारे में किसानों की एक मीटिंग सुनोनी समडवीजन पर लिए गई जिसमें बाराप पंचैतों की प्रधानों ने अपनी उपस्तिती धरच करवाई और हमने सरवसंबती से परस्ता पारित किया कि एक सुनोनी जो हमारे स्फेद सुनोनी स्फेद मक्का के नाम से हमारे सिनर्थन को G.I.T.E.G. मिल इसके लिए आमने सर्व सम्वति से प्रस्ताव पारिप करके माननी एश्डियम होदे जी के सेवा में पेश किया ताकि हमारे G.I.T.E.G. की सविकृति मिल सके PLDV के लिए सलूनी से उत्तम सूर्य मंसी की रिपोर्ट